गुद बॉर्निंग फेंड्स आज जो है मैं आपको नाउन से सम्मधित एक्सराइज बता रहा हूँ दूसरा ये कि कुछ समय से मेरा हाथ में प्रब्लम थी इस बज़े से मैं वीडियो ज नहीं बना पाया मैंने जैसे को प्रमिस किया था आप लोगों को कि मैं इंडिजनल ट रहा हूं और इंडिजनल हर टेस्ट को मैं यहां पर कराना है पहले फिलर्स के रूप में फिर इसके बाद टॉपिक के कॉमन एरस के रूप में अभी आपका एक्जाम आने वाला है समय बहुत कम है मैं जानता हूं पर मैंस बात के लिए बड़ा च्छमा पर आरती हूं कि मै अधिक समय नहीं दे पाया क्योंकि मेरे हाथ में लगने की बज़े से मैं आप लोगों को इतना समय नहीं दे पाया आप मैं यहां पर नाउन की एक्सराइज एक एक करके बता रहा हूं और बिना किसी देरी के अब आपको यहां पर सॉल्व करने के लिए ट्रिक्स बता रहा ड्रिक्राइज पर जिसपर्स दा मॉव जब पुलिश ने इस डिसपर्स किया होगा तो निश्ची रूप से अगर भीड़ रही होगी तो इसलिए मॉव इस दा करेक्ट अंसर यह आल्वेज में टींस ओर्डर ओर होता है आगया ओर्डर को भाने होता है कानून बिवस्ता तो वे हमें से पार्टी में कानून विवस्ता बनाए रखता है, तो orders is the correct answer. अगला question है, should be distributed on first of every month. मन्त की पहली date को रासन दिया जाता है, रासन बनी जानते हैं आप लोग, रासन वर्ड नहीं होता, बलकि रासन्स होता है, इसलिए आपको यहां, रासन्स is the correct answer, कभी भी आजाए तो रासन्स should be distributed, I believe in her, हर एक पजैसन है, जिसके वाद मझे नाउन चाहिए, और जैसा के fundamental में मैंने बताया था कि innocency ही वाला नाउन होता है, तो इसका अंसर इनोसन्स होगा, यहां पर सलहा के लिए अगर हम इसको आर्टिकल लगा रहे हैं, तो इसके अंसर को जानिए, आवेंज होता है दूसरे का बदला और रिवेंज होता है, अपना बदला, तो वह अपनी बिजिती का बदला ले रहा है, तो इसलिए आंसर आएगा, रिवेंज, तो ही विल टेक रिवेंज, तो आंसर आएगा इसका दूसरा वाला, चली आगे बढ़ते हैं, दे एंजियो इज अवेकनिंग और वेकनिंग, यादान दीजे अवेकनिंग का मज़ा होता है, जागरूग ता फैलाना तो इसलिए आंतर है वो अविकनिंग होगा इसका अविकनिंग या नहीं आंसर क्या बनेगा अगला एपका ट्राबलीन अपर आपका ट्रेस्ट्रार लेटली कोड़कर कोस्टली और अगर आपका दिल्ली से और मुंबई गए होंगे अगर कार से तो पेट्रोल ज्यादा फोका होगा तो यह खर्ची ला रहा होगा ना कि मैगा अगर अगर पेट्र के पीछे नहीं बागता है तो वह धरवान है तो इसका आंतर है वह पेट्जेटिव जिसका मतलब होता है धरवान अगर यहां पर फ़्जेट्र के बीपड़ फ़ीर से चाहिए और मुझेदा होता है और अगर यहां पर होस्पीटल जाता तो यह पर अपर पीजेट्र को डिएंच उसक्छ पार में स्ट्रेंथ बिस स्ट्रेंट सी गेब मी अब बैलुएबल पीस ओफ अब यहां पर बिल्कुल वही वाला कुछन ने कल थोड़ी देर पहले चौथा पांजबा जो निकला है तो सी गेब मी अब बैलुएबल पीस ओफ अब जो पीस ओफ है तो एडवाइस नाउन आएगा प्रपोजिशन के वा जो बढ़िए और सी वाला जो है वो ना हो ने तो आनसर होगा प्रेृटेस पहला वाला अंसर का हो जाएगा प्रेटेस चली आगको बढ़ थे एवरीवन वाज स्टेश्टर होता है तो इसके बाद में जिआगलेट्चन और नावर्व है और अब यहां पर ना प्रहिए इ पिसे आन्था है वो नेगलेक्शन होगा on account of electric fluctuation electric fluctuation के कारण I was not able unable disabled or not able कि अंपढ़ विए निपाया तो इसलिए अन्तर है न वह नहीं था कि चलिए अगले कोश्चन की तरफ चलते हम देश और नमबर ऑफ त्री इन डिस एरिया अब एरिया होगा तो वह इंडस्ट्रियल एरिया होगा इंडस्टियस होता है वो महंती होता है तो आंसर है वो पहला वाल होगा Mr. Mohan is a very industrious boy तो Mr. Mohan एक बहुत महंती लड़का है तो इंडस्टियस इसका आंसर होगा I saw a clone, clone माने होता है सरकस में जो जोकर होता है जोकर नहीं होता है वो जाकू छोड़े बंदूक से कोई हतियार से खाहल होता है तो इसका आंसर आए गास में इनजर्ड इसका अगला है, all the members of the party, party के सभी members है, are in this, खाली जिए गए, और event, अब जैसे हमेशा दन रखना जब भी कोई object होता है, तो वो interesting होता है, जैसे movie बड़ी interesting है, और हम लोग उसमें क्या होते हैं, interested होते हैं, तो all the members हैं, वो तो interested हैं, तो इसमें तो भरा जाएगा यह वाला, और दूसरा वाला जो interesting है, वो भरा जाएगा, इस इतना भी, तो answer बन जाएगा, answer हो जाएगा इसका, all the members of the party are interested, पहले में जिवाला, और दूसरे में interesting, he always, चलिए आगे बढ़ते हैं, he always behaves, अब वह बिभार करता है कैसा, childly, childly तो word ही नहीं होता, तो childlessly is the correct answer, I don't like his, मैं बिभार पसंद नही होता अच्छा बबार होता है, तो childly तो पसंद होता है, तो childly is the correct answer, Hindus and Muslims are brethren, Hindu Muslims भाई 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 तो ब्रदर्न होते हैं, और बैसे अगर एक की पेटी की संतान होते हैं, तो ब्रदर्स होते हैं, तो Hindus and Muslims are brethren, यारी दूसरे वाला answer होगा, अगला देखें, 25, इस सहर के लोग, पीपल में अगर हम S लगा देते हैं, तो देश बन जाते हैं, इस सहर के लोग तो इसका अंसर होगा, people of this city are very in approach, अब real और realistic, realistic क्यों है, योग वो बास प्रिकता सोच वाले हैं, तो इसका अंसर है न, वो realistic इसका अंसर होगा, चलिए, आगे बढ़ते हू तो आंसर इसका होगा, people of this city are very realistic in approach, अगर अकेला in approach नहीं होता, तो किबल real लिख सकते हैं, ठीकिन, चलिए, अगले question की तब चलते हैं, it does not, अब does not जब लगा हुआ है, comment sensor मुझे बर्व चाहिए, और बर्व होता है, वो ए वाला होता है, य वाला noun होता है, तो it does not affect your lifestyle, अग बेंच वगरा रखियो, उसके बीच में से, या दो लोगों के बीच में से निकल ले हैं, तो वो इस पीस है, और जैसे कहते हैं कि वहाँ पर जगए नहीं है, एक बेंच पर तीर लोग बैटे हैं, चोहते के लिए जगए नहीं है, तो आप उसको कहेंगे no room, जैसे सचिन त अंदोल करने, दो खिलाड़ियों के बीच से, रूम बनाकर चार रण के लिए निकल दिया है, तो वहाँ पर रूम बनाया जाते हैं, रूम के लोगों कमरा नहीं होता है, रूम के पेरे दा लगा देंगे, तब होगा कमरा, तो दियर इन नो रूम इन दिस कमपार्टमेंट अगला देखिए, बिसाइड माने होता है, पास, और बिसाइड में एस लगाता है, तो के अलाबा, इस कारे के अलाबा, इस कारे के अलाबा, उसने दूसरा काम भी किया है, तो बिसाइड में एस लगेगा, बिसाइड होता है, पास, जैसे राम रभी के पास बैठा है, तो अगला दिखिए, custom होता है प्रथा, और custom में S लगा दें तो text बन जाता है, तो यहापर text की बात हो रही तो customs duty आएगा, अगला sexpair का work और works, work माने कारे होता है और work में S लगाते है तो रचनाएं बन जाएंगे, तो sexpair की रचनाओं की बात हो रही, तो the works of sexpair are milestone in English literature, तो इस जैसे को मैंने ट्विक पढ़ाया था तो जिन बचों ने इस ट्रफिक को पढ़ा हुआ है जो जो चैनल है उस पर मैंने पूरी इंगलिश पढ़ाई हुई है रिवाइस बार-बार की होगी चलिए इसके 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 प्वेशन से वो बता रहे है चलिए मुकेस पर्फर्फरमेंस इन एक्जामेस इस बेटर दें संतूस तो जब मुकेस में अपस्ट्रफी लगा तो संतूस में भी अपस्ट्रफी एस लगेगा His brother is as handsome as your, your में apostrophe as कभी नहीं लगता, इसलिए yours अंसर होगा दूसरा वाला The king of Nepal's palace, राज महल, नेपाल के राजा का महल, तो the king of Nepal's palace, यह दूसरा वाला सही होगा, अगला Sam married his friend Amun's sister, अगर यह noun दिया हुआ है तो Amun में apostrophe as लगेगा, तो अंसर दूसरा वाला Amun's sister होगा He does not know the earth weight, प्रत्वी का बजन, तो अर्थ में apostrophe लगाना होगा, तो दूसरा वाला आंसर होगा Mr. Prasad saw me at a barbers, जैसे यहां पर यह understood होता है कि अगर वो बार्वर की दुकान पर गया है तो यहां बार्वर सौप लखेने की जूरत नहीं, के बार्वर्स लिखकर कही काम चला सकते हैं, यह understood है कि बार्वर की दुकान पर ही वो गया होगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, आपस्टोफी कभी नहीं लगा सकते हैं, इसलिए यह हो नहीं सकता, विजर्थ आपस्टोफी से यह लगेगा, He follows my advice वो किसी और की advice नहीं करता है वो मेरी advice फॉलू करता है He follows my advice and nobody else अगर मैं nobody में अकेला आता तो तुम else ये नहीं होता तो तो दो ही सही हो जाता है लेकिन else आ गया है तो हम इसे नहीं लगा सकते else में apostrophe लगाएगा है इसलिए दूसरा वाला आंसर होगा He follows my advice and nobody else We like We like, हम पसंद करते हैं Each other या one other आ जाएं तो each other, other में अपस्ट्रफी लगता है तो इसलिए आंसर है वो पहला वाला होगा Shakespeare wrote many dramas Shakespeare ने कई डामा डिखी बट लेकिन Shakespeare की खनाटक का नाम ही था Love's Libors Lost इसमें double apostrophe भी मान है इसलिए आंसर है वो पहला वाला Love's Libors Lost आंसर होगा चलिए question number 14 की तरफ चलते हैं Question number 14 The legs of the table या table's leg Non-living में हम apostrophe लगा नहीं सकते हैं इसलिए leg of the table आएगा The legs of the table अगला Needs repairing Building's roof Building में non-living है Apostrophe भी नहीं लग सकता The roof of the building आएगा अगला No, I have come to buy which end ये idiom होता है Once which end एक विखती की बुद्धी चक्रा जाना तो which way apostrophe आएगा इसलिए which end दूसरा वाला से होगा There is a boys college लड़के का college है तो एक लड़के का college तो हो नहीं सकता तो लड़कों का college है अब boy का हम plural बना देंगे तो फिर हम cable apostrophe रखेंगे S नहीं लगाएंगे इसलिए आंसर वो पहला वाला होगा Roman is a friend of आफ के बाद राजा Roman is a friend of राजा अगर मैं राजा में apostrophe ये लगा दूँगा तो ये double apostrophe ये डबल position हो जाएंगे तो इसलिए ये तो होई नहीं सकता तो आंसर है वो राजा Roman is a friend of राजा अगला question है C studies in St. Joseph's यहाँ पर अगर ये understood है कि वह पढ़ती है तो इसकूल होगा यहां लिखने की जो तो नहीं C studies in St. Joseph's school तो जोजब में हम apostrophe S लगा देंगे उसी से understood हो जाएगा वो इसकूल है इसलिए आंसर B होगा Your job तुमारे step brother का job step brother का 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 मला फिर बज़े सना रहा तो step brother में हम apostrophe लगाएंगे तो आंसर दूसरा वाला से होगा अगला देखेंगे यहाँ सिप्स नेव सिप में non living नहीं है होने की बेज़े से apostrophe नहीं लगता लेकिन अगर हम सिप को personify कर देते हैं इसको इस त्रिलिंग मान लेते हैं यानि इसको he see me convert कर देते हैं तो सिप्स नेम हो सकता है इसलिए सिप्स नेम इस दे करेक्ट आंसर जैसे सूरी को चंदरमा को हम मान लेते हैं उस वकासर सिप्स को फीमियल बानते है और जब हम सिप्स को फीमियल मानते है तो सिप्स नेम हम कर सकते है अगला question है किसी भी समय के लिए vamos apostrophe A aliens लगा सकते है तो टुडे में apostrophe लगा दैंग तो तोडेज निउस्पिपर यह अंसर होगा दूसरा बाला चलिए अगर हम आगे की तरफ चलते हैं नमब 23 की तरफ 23 में देखिए पहला कुछिछन है आपका पहला कुछिछन है आपका डर्टी इस डर्टी तो क्या डर्टी है देखो ज़रा दे ग्लासिस बॉटम तो ग्लासिक आपको यहां पर लिखना पढ़ेगा तो इसमें अपस्टरफी लगने सकता तो बॉटम बजगास अंसर होगा अगला देखें अगल्स रूम लड़कियों का रूम एक लड़की का नहीं लड़कियों तो लड़की का प्लॉवल के लिए गल्स लिखेंगे और फिर हम एपस् ब्रजवासी की दुकान किस की है क्या पता किस की तो आपको यहां पर लिखना पड़ेगा ब्रजवासी सौप अगर आगे आ जाता है तो हमें लिखना पड़ता है पीछे होता चले अभी उपर बार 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 निकला तो इसमें नहीं करना पड़ा तो यहां पर लिखन क्रैटि यानि वल्स वाहट नो लिबिंग मात्रापलत हम ईनए लगा सकते हैं। इसलिए भाट ओभ दिस बैल या दूसरा वाला अंस्र सिया होगा। अगला इस से म। भी यो केव, थिद्व हम यू क्पोट लन्य डान क्यून दूसरा आंस्र से कि कि डिफ्रेंज बेजड नाउन यह बहुत अच्छी एक्सराइज जो डिफ्रेंज है उस पर बेजड एक्सराइज चलिए लोज फाइब अलफड बर्ण वाला होती हो और अलफड में एस लगातों भासाइं बन जाती तो पांच भासाइं जानता है नकि पांच अलफड के ले नहीं लिख दिया जाए तो फिस इस दर करेक्ट अंसर फाइव हंड्रेड फाइव वन टू थ्री पोर अगर हंड्र सेकंड थाउजन वगरा के पहरे नंबर आ जाए तो हम उसमें एस नहीं लगाते इसलिए हंड्रेड आएगा फाइव हंड्रेड क्लोमीटर अगला हिज ब हमाल याज लिखेंगे और देखी बर्व यह पर प्लूर लगाई गी तो हमालिया लाइट दे नौत ओफ इंडिया यहां पर देखी बर्व आर लगी हुई है इसलिए फोर्स लिखना पड़ेगा बैसे पोर्स माने बल होता है लेकिन इंडियन फोर्स को लिखना पड़ा क् है अग्रें और लिख नम्हीन पर चलते हम नमबर नाइन है अपका अर्थविक दिकिजारों कि दartiकर कि अτοाक कि ऑदेखेंदिव अब जैसे बड़ने न। उसलिए अक एक जान को प्लूमिन ऑगा अनुक्त हुट होगा अगल चैनर प्रती Scenery, Scenery में, Sceneries, Stationaries, Poetry's, Pultries, नहीं करते कभी भी, Scenery is the correct answer, The scenery of the hemaria's is very fine. अगला, The room is full of furniture, Furniture's कभी नहीं होता, इसलिए पहला answer, furniture होगा, यानि, furniture. अगला देखे, the, Kettle, Kettle में कभी S नहीं लगा ना, इसलिए, Kettle is the correct answer. अगला Elms माने होता है भीक, भीक्षा, भीक्षा को हम हमीसा plural use करते हैं, तो Elms is the correct answer, यारी दूसरा वाला सही होगा, अगला 40 sheep, sheep का plural कभी नी बनता, इसलिए आंसर है वो, sheep होगा, sheep नहीं हो सकता, अगला he gave her 500, मैंने अभी थोरे दर पहले बताया था, कि 1, 2, 3, 4, ये 500 के पहल इसलिए poetry of keys आएगा, अबना publisher is a man of courage, करेज का प्रेज याज नहीं होता, इसलिए courage is the correct answer, one should use googles, जो धूप्याम का चस्मा होता है, उसको हम कहते हैं googles, तो इसलिए googles is the correct answer, यानि दूसरा वाला इसका सही answer होगा, चलिए अग मुलीस नमबर के बाद 20 नमबर पर चलते हम, बस्तों को हम belongings कहते हैं, तो his belongings have been stolen, तो इसलिए आंसर है वो दूसरा होगा, you must keep your valuables, valuables एक adjective इसमे एस लगाते हैं, तो noun बन जाता है, valuables माने होता है कीमती बस्तों है, you must keep your valuables, यानि दूसरा वाला आंसर होगा, करन बे माई regard बर्व होती है, और regard बे अगर हम एस लगाते है तो noun बन जाएगा, और his के बाद मुझे noun चाहिए, तो doings, यानि करतूते हैं, दूसरा वाला doings इसका correct answer होगा, चलिए अगला चलते हैं, his nupital, nupital माने होता है, बिभा संबंदी कारे, और बिभा संबंदी कारे यानि nupital, nupitals होता है, nupital को नहीं होता है, इसलिए अंसर है तो इसके बाद मुझे noun चाहिए, और advice का plural, advices नहीं होता, लेकिन अगर उसने सला दी हैं, तो तो हम मानेंगे advice, और उसने advice में सूचना हैं बोल दिया जाए, तो advices हो सकता है, अब sentence को समझदारी से पढ़िए, हमने ये तो जान लिया, कि advice का plural नहीं होता, पर यहां पर सूचना हैं दी हैं, चलिए अगला पढ़ेंगे the civics, civics माने होता है नियम कानून, civic adjective बन जाता है, और civics का C अगर capital होता है, तो नागरिक सास्त्र बन जाता है, लेकिन C small होता है, तो हम इसको बोलते हैं, इसके rules and regulations, तो the civics of, तो answer होगा, वो पहला बाला होगा, चलिए आज का या वाड का मैप होता है, वो मैप कहलाता है, तो यहां पर घर का नक्सा है, तो ले आउट मनेगा, the climate of India, जो कभी नहीं बदलता है, वो climate कहलाता है, जो पल-पल बदल जाता है, वो weather, अब कोरोना के पेसेंट के लिए हमारी क्या होना चाहिए, climate सही है, इसलिए हमार है, वो बास पर ताम है, पहले नंबर पर जो सेलरी पर पुरुष का हाँ होता है, अब महलाएं अगर महनत करेंगे, तो क्यों नहीं पाएंगी, अब आप लोग महनत नहीं करेंगे, तो कैसे हो जाएगा, तो इसलिए आंसर है, सी गैट्स हैंड्सम सेलरी, चलिए आप आग अगले शुए शटन अगला है, पंडिजी एस लेंड, लेंड का प्लोल कहीं नहीं मनता, इसलिए लेंड, यानि पहला वाला आंसर होगा, यह और बावल्स, बावल्स होता है, पेट के अंदर की जो अंतर्यां होती है, उनको बावल्स कहते हैं, यह बावल्स काटो रहा वा यह एक नियम है, कि अगर, कहीं पर भी, जरसे, 4.5 लिखा है, तो यहाँ पर 1 होता, तो सिंगुलिर, आवर ही रह जाता, लेकि फोर ले गया, तो 4 की वेजे, हमें इस से कोई मतलब नहीं, हमें इस से मतलब है, अगर यहाँ 1 होता, तो five dozen X आएगा अगला है we should work for the good or goods गुड माने होता है अच्छा गुड में S लगाते है तो सामान अब हमें राज की भलाई के लिए गुड के दो मीनिक होते है एक तो अच्छा हो एक होता भलाई तो हमें राज की भलाई के लिए कार करना चाहिए तो गुड में S नहीं लगा अगला देखी रिचेज माने होता है धंद औलत और रिच एडजेक्टिव है जब मुझे नाउन के रूप में यूज करना है तो रिचेज करना पड़ेगा धंद औलत हैल में उगती है तो रिचेज यानि दूसरा जो है वह आंसर से होगा फाइव अब फाइव के बाद मु ब्यूटी में ऐसे जब लगता है जब उसके बाद उसका मीनिंग आए वह निकल जाता है महिला आएं तो आंसर होगा इसका वह पहला वाला होगा चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलते हैं चलिए क्वेश्चन नंबर 11 है आपका आफ पीपल अब लिका हुगा है यूज का बाद यूल में नहीं है लिगा तो मिलियाएं 0छ फी पीपल मिलिईंस फील tai शेयर फटोज सब्सक्राइग जाए ही यांदी सपर प्रिश्चन व दोया है बने केसे वाक एविन वन एंड हाफ अब यहां देखिए वन आया है तो हम इसमें किलोमीटर में एस नहीं लगा सकते हैं इसलिए वन एंड हाफ किलोमीटर अगर यहां पर वन नहों करके टू या थ्री कुछ होता है तो फिर किलोमीटर सो जाता तो वन एंड हाफ अंसर हो जाएगा वन पहला फिलोमीटर टो आंसर मोह पहला वाला है ठीक है अगर चलते हैं जलते हैं और बहुत और बा जाए ह। निकले रेक्टroiçãoण और भीbel पहला ठीक्न टो आंसर होगा पहला लोशु कानुन बाशता विज़स्ता थे solve तौन य शु करेक्शच थोड़ी पहला बाला आंसर चलिए आगे बढ़ते हम दह रूइंस रूइंस वाने होता है खंडर इसलिए रूइंस इस लिए अगला है मैंनी स्टुडेंट्स जॉइंड इंडियन एफोर्स अब इंडियन एफोर्स एक की बात वरी तो इसमें आप फोर्स नहीं लगा सकते हैं वहां प सर वाल उन्च्लेजि राष्टी राष्टी कोण से संसाधन तो संसाधन को लिए बोलते हैं र्रिसोर्स तो आउंसर रभी वह वन्सिट फाइल बड़ीज इंकम टेक्स का रिटरंस भरा जाता है तो इसलिए आंसर रहूद दूसरा वाला होगा महंत बाबु हैस फ़िंप इ यानि तौर तरीके, manners होते हैं, वो होते हैं, आपके जो है, किसी के अंदर attitudes होते हैं वो, तो, या etiquettes कह सकते हैं, I did all this in a simple manner, in a simple manner, मैनर यानि पहला वाला आंसर होगा, इसलिए poverty is the correct answer, 25 पढ़ेंगे, गुलीवर्स टैबल, यह जोनाथन सुप्ट के द्वारा लिखी गई है, जो है, बुक है, जिसका नाम है, गुलीवर्स टैबल, तो, गुलीवर्स टैबल, अगला पुछलते हैं, the players scored a tone, यहाँ पर ज्यादा तर, आपने कमेंटरी में सुना हो होगा, century बोल देते हैं, तो, आपने देखा होगा, तो, players scored a tone is the correct answer, अगला है, C Gips, वह दिखाती है, क्या दिखाती है, air दिखाती है, अर्ताद, नकले दिखाती है, तो, इसका आंसर है, वो, air is the correct answer, चलिए, 28 और 29 और 30, चलिए, यह तीन क्वेशन हो रहें, टूप, पहला वाला जो टूप है, वो आपका होता है, नर्तकों की मंडली होती है, इसलिए इसमें टूप, बंदरों की टोली को हम टूप कहते हैं यह वाला, तो, इसलिए, अंसर है, वो, तूप, यानि दूसर वाला होगा, तो, टूप of the monkey, सेना की टुकडी और बंदरों की टोली को हम इंडिया स्टेंड्स फॉर, गुड माने होता है, भलाई, गुड में ऐसे लगा दें, अभी भी आया था, उसका अंतर है, वो, गुड होगा, अगला चलते हैं, ही ड्रेंक, वंस अगेन, और वंस मोर में क्या अंतर है, वंस अगेन का मलब होता है, एक बार फिर पिया, वंस उसको एक गुड और पिया है, तो बंस अगेन, इस अगेन, इस अगेन, दूसरा वाला अंसर इसका होगा, तो आज आपने देखा कि नाउन की मैंने जो चार एक्सरसाइज यहां पर मैं कराई हैं, अब इसके बाद पांच में और छटी एक्सरसाइज हैं, वो जब अब जैसे अभी आज मैं कराऊंगा जो प्रोनाउन बाला टॉपिक कराने वाला हूँ, तो पहले में नाउन के मैं ने करा दी है, प्रोनाउन मैं अभी ठुरी दिर में दूसरा वीडियो है, वो डालने वाला कि और जैसे बहुत सारे वीडियो डालूँगा, इनको पढ़ि झाल झाल